सूबी के नयमुखिया डॉक्टर मुहन यादो भोपाल के स्वारिस मारक पहुचे उन्होंने यहाँ शहीदों को नमन किया और कहा कि आज का दिन हमारे लिए हमारे देश के लिए गौरव का दिन है गौरतलब है कि 16 दिसंबर 1971 को भारतिय सेना ने पाकिस्तानी सेना पर शांदार जीत हासिल की थी और यह दिन हमारी शांदार जीत की याद दिलाता है डौक्टर यादो ने विक्सित भारत संकल परियात्रा को लेकर कहा है कि पियम मुदी चाहते हैं कि हम और अच्छे काम करें पहरत के आज गोरहु का दिरसे खासकर के बंगलादेश पे इस कर से पाकिस्तान के उपर भारत में विजय प्राप्त कि थी और पाकिस्तान को दो हिस्स्सों में बाठ करके पूरवी पाकिस्तान संप्षश में और यह एक तरह से हमारे अपने पराकरम की पराकाश्टा भी कि इस युद्ध में इतनी दुरुद्गती से सरकार के नेड़ने का पालन करते वे सेना ने अंजाम तक पहुचाया तीनों छेत्रों में तीनों त्रह से जल सेना थल सेना वायु सेना और 93,000 बुरुसेनिकों को बंदी बनाकर चंगेश खा और उनके पूरे प्लान को फेल करन में आज की सवसर पर सारे बलिदानी कि अमर सेनिकों को भी स्मरंण करना चाहूंगा जिनने भारत को यह गोरुषाली चंड दिया है और हमको हमारी सेना पर गर्वा